गुड मॉर्निंग डियर स्टूडेंट्स, ये आपकी क्लास सेकेंड की Computer की बुक है। आज हम इसका सिक्स चैप्टर रीड करेंगे वर्ड पैड एक प्रोग्राम के बारे में। वर्ड पैड आपका एक प्रोग्राम है जिसके बारे में हमें रीड करना है। वर्ड पैड जो आपका है वो एक तरह का टेक्स्ट एडिटर होता है जो माइक्रोसॉफ्ट में होता है और ज़्यादातर ये सारे Computer में आपको मतलब सारे Computer के विंडो में आपको ये मिलता है। और इसमें आप अपने पसंद की चीज़ों नोट्स बना सकते हैं, होमवर्क कर सकते हैं, मतलब कि आप सब कुछ इसमें कर सकते हैं। वर्ड पैड प्रोग्राम को खोलना, उस पर टेक्स्ट टाइप करना है, उससे फॉर्मेट करना, मतलब कहा जाता है ये आपके वो होते हैं नोट्स है। बताया गया कि वर्ड पैड जो है वो उसको उसको पहले प्रोग्राम को खोलना, उस पर टेक्स्ट टाइप करके उसे फॉर्मेट करना पड़ता है। नम चले स्टार्ट करते हैं इसको। Computer पर कार्य करने के लिए हमें Computer के विभिन्न भागों की आवश्यकता पड़ती है, जिस पर हम पहले चर्चा कर चुके हैं, परंतु आप क्या आप जानते हैं वर्ड पैड एक ऐसा प्रोग्राम है? मतलब कहा जाता है Computer पर काम करने के लिए हमें Computer के सारे भागों की आवश्यकता पड़ती है। ये बात तो बिल्कुल सही है कि आप Computer पर अगर वर्क कर रहे हैं तो आपको Computer के सारे मतलब पुर्जे के बारे में उसकी आवश्यकता आपको हेल्प ज़रूर चाहिए होती है और ज़रूरत ज़रूर पड़ती है। तो जिस जिन पर हम पहले मतलब कि जिन चीज़ों पर हम पहले चर्चा कर चुके हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं, कहा जा रहा है इसमें इस चैप्टर में कि क्या आप जानते हैं बच्चों कि वर्ड पैड एक ऐसा प्रोग्राम है जिसकी सहायता से हम Computer पर टाइप कर सकते हैं, जिसकी सहायता से हम पत्र, कहानी व अपनी इच्छा अनुसार किसी भी विषय पर नोट्स बना सकते हैं और अपना होमवर्क भी इस पर कर सकते हैं। आइए वर्ड पैड को खोलना सीखते हैं। मतलब कहा जा रहा है कि बच्चों क्या आप जानते हो कि वर्ड पैड एक ऐसा प्रोग्राम है जिससे हम Computer पर टाइप कर सकते हैं, मतलब कि जिसकी सहायता से आप Computer पर टाइपिंग कर सकते हो। जैसे फ़ोन पर लोग टाइप करते हैं, बात करते हैं, चैटिंग करते हैं, तो उस तरह आप टाइप कर सकते हो जो भी चीज़ आप चाहो। और इसकी हेल्प से आप पत्र लिख सकते हो, लेटर, कहानी लिख सकते हो, स्टोरी मतलब लिख सकते हो और अपनी पसंदीदा किसी भी विषय पर आप नोट्स बना सकते हो, होमवर्क कर सकते हो अपना, और सब कुछ मतलब आप बहुत इजी तरीके से इस पर कर सकते हो। तो आप तो आज आप हम लोगों को सीखना है कि कैसे वर्ड पैड को खोलना चाहिए। किस तरह हम वर्ड पैड खोल सकते हैं, वही आज हमें सीखना है। चले सीखते हैं। चले वर्ड पैड खोलना सीखते हैं। वर्ड पैड को खोलना। Starting of word pad. Word pad program को खोलने के लिए आपको निम्न चरणों का अनुसरण करना होगा। मतलब कि वर्ड पैड जो है प्रोग्राम्स, उसको खोलने के लिए आपको यहाँ पे कुछ स्टेप्स बताए गए हैं, उन्हें फॉलो करना पड़ेगा, उसका अनुसरण करना पड़ेगा। सबसे पहला पॉइंट है, सबसे पहले स्टार्ट बटन पर क्लिक करना पड़ेगा। यहाँ पे आपको सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, स्टार्ट बटन है उस पर क्लिक करना पड़ेगा। वर्ड पैड खोलने के लिए पहले आप स्टार्ट बटन जो होता है उसको आप क्लिक करेंगे उस पर। फिर सेकंड पॉइंट है, इसके बाद आप ऑल प्रोग्राम्स पर क्लिक करेंगे, जहाँ जो आप यहाँ देख सकते हैं ऑल प्रोग्राम्स, शायद आपको दिख रहा होगा, काफ़ी मतलब छोटा लिखा है, स्मॉल राइट हुआ है। तो ऑल प्रोग्राम पर आपको क्लिक करना पड़ेगा। नंबर थ्री, इससे इसमें एसेसरीज़ पर जाकर वर्ड पैड को सिलेक्ट करते हैं। फिर दूसरे वाले में आप एसेसरीज़ पर जाएंगे और फिर उसको उस पर क्लिक करेंगे, फिर वर्ड पैड को सिलेक्ट करेंगे। यहाँ आप देख सकते हैं एसेसरीज़ पर क्लिक हुआ है। इस प्रकार वर्ड पैड प्रोग्राम खुलकर मॉनिटर की इस प्रकार वर्ड पैड प्रोग्राम खुलकर मॉनिटर की स्क्रीन पर प्रदर्शित हो जाता है। अब यह काम करने के लिए तैयार है, लेकिन इससे हम इसके भागों को समझते हैं। इससे लेकिन पहले हम इसके भागों को समझते हैं। मतलब कहा जाता है कि जब आप एसेसरीज़ पर वर्ड पैड पर सिलेक्ट करेंगे, एसेसरीज़ के वर्ड पैड पर, तो आपको तो इस तरह वर्ड पैड जो प्रोग्राम है वो मॉनिटर की स्क्रीन पर खुल जाता है। यहाँ आप देख सकते हैं ऐसे ही खुल जाता है मॉनिटर स्क्रीन पर। फिर आप अब ये काम करने के लिए बिल्कुल तैयार रहता है, रेडी रहता है। लेकिन इससे पहले हमें इसके और भी जो भाग हैं, पार्ट हैं, उनको समझना पड़ेगा, सीखना पड़ेगा, जानना चाहिए। वर्ड पैड प्रोग्राम खोलने के बाद इसमें बहुत सारे आइकॉन्स दिखाई देते हैं। इनकी सहायता से ही हम अच्छी और आकर्षित टाइपिंग कर सकते हैं। इन आइकॉन की पट्टी को टूल बार कहते हैं। मतलब कहा जाता है कि वर्ड पैड प्रोग्राम जो है उसको खोलने के बाद इसमें बहुत से आइकॉन्स दिखाई देते हैं और इन आइकॉन्स की ही हेल्प से आप इन आइकॉन्स की हेल्प से आप अच्छी तरह से आप टाइपिंग कर सकते हैं। आप एक बेहतर तरीके से टाइपिंग कर सकते हैं और इन आइकॉन की जो, ये जो आइकॉन की पट्टियाँ हैं, इनको क्या कहते हैं? टूल बार कहते हैं। और स्क्रीन पर बड़ी सी सफ़ेद शीट को काम करने की जगह वर्कशीट कहते हैं। जब आप प्रोग्राम को खोलते हैं तो सफ़ेद शीट पर ऊपर की ओर सबसे बाईं तरफ़ एक लंबी लाइन टिमटिमाती, सॉरी, टिमटिमा ब्लिंक रही होती है, ब्लैंक रही होती है। मतलब कहा जा रहा है, बताया जा रहा है कि आ, स्क्रीन पर जो मॉनिटर की स्क्रीन पर बड़ी सी सफ़ेद शीट है, यहाँ आप देख सक रहे हैं, देख सकते हैं कि ये बड़ी सी शीट है वाइट कलर की, इसे आप क्या कहते हैं? वर्कशीट कहा जाता है इसको। और जब आप प्रोग्राम को खोलते हैं तो सफ़ेद शीट पर ऊपर की तरफ, मतलब ऊपर सबसे बाईं तरफ एक लंबी लाइन होती है, एक लंबी लाइन होती है जिसे टिमटिमा कहते हैं। क्या कहते हैं? टिमटिमा, सॉरी, वो लाइन क्या होती है? टिमटिमा रही होती है। क्या रही होती है? टिमटिमा रही होती है, मतलब हिलती रहती है। इसको कर्सर कहते हैं। जिस जगह पर यह कर्सर होता है उसी जगह से टाइपिंग शुरू होती है। यहाँ आप देख सकते हैं, आज हम आपको दिखा रहे हैं, देखिए यही, ये जो आपकी लाइन है ये हिलती रहती है, टिमटिमाती रहती है और इसी को क्या कहते हैं? कर्सर। और इसी की हेल्प से आप टाइपिंग करना सीखते हैं। इसी के हेल्प से ही सब कुछ मतलब टाइप करना या इसको किसी भी उस मतलब प्रोग्राम्स को खोलना हुआ तो इसी की हेल्प से होता है। और इससे आप अच्छी तरह से टाइप करना सीखते हैं और इसी से स्टार्टिंग भी होती है टाइपिंग की कर्सर से। आइए वर्ड पैड की सहायता से टाइपिंग करना सीखते हैं। टाइपिंग कीबोर्ड के द्वारा की जाती है। आप कीबोर्ड पर जो बटन दबाते हैं मॉनिटर स्क्रीन पर वही लिख लिखा जाता है। मतलब कि कीबोर्ड आप जानते हैं ना, जिस पे सारे नंबर्स और ए टू जेड होता है, अल्फ़ाबेट पूरे, तो उससे उससे ही टाइपिंग करना आपका मतलब स्टार्ट किया जाता है, टाइपिंग की जाती है। और आप जब कीबोर्ड पर जाएंगे तो आप जब बटन को दबाएंगे तो उस जब बटन को आप जब दबाएंगे तो मॉनिटर की स्क्रीन पर वो बटन आपके दिखेंगे, वो चीज़ दिखेगी। जैसे ए टू जेड अंग्रेज़ी के अक्षर वाले बटन को अल्फ़ाबेट कीज़ बोलता है, बोलते हैं। इसकी सहायता से हम अंग्रेज़ी शब्दों में Computer पर लिखते हैं। मतलब कि वही हमने बताया ना कि ए टू जेड वर्ड्स होते हैं तो उससे आप क्या कहते हैं, अल्फ़ाबेट की कहा जाता है इसमें Computer में। और इसी के हेल्प से आप इंग्लिश के जितने भी वर्ड्स हैं, दुनिया में जितने भी वर्ड्स हैं वो आप राइट कर सकते हैं ए टू जेड से। और नंबर सेकेंड है, कीबोर्ड पर सबसे बड़ी स्पेस बार की की कहलाती है। यह दो शब्दों या अक्षरों के बीच जगह देने के लिए प्रयोग की जाती है। मतलब कि जो स्पेस भी स्पेस बार की होती है वो की कीबोर्ड में सबसे बड़ी की कहलाती है, क्योंकि ये मान लीजिए आपने ए राइट किया और फिर यहाँ गैप करना है हमको, मतलब यहाँ इस गैपिंग करना है, स्पेस देना है, तो फिर क्या करेंगे, तो स्पेस स्पेस बार वाली की आप क्लिक करेंगे, उसको दबाएँगे तो बीच में स्पेस हो जाएगा, फिर वहाँ पे आप कोई और दूसरा लेटर राइट कर सकते हैं। तो स्पेस बार की को इसलिए सबसे बड़ी की माना गया है क्योंकि ये दो अक्षरों के बीच, दो शब्दों के बीच मतलब स्पेस बनाती है, इसको स्पेस बनाने के लिए यूज़ होता है। तो ये जो आपका चैप्टर है वर्ड पैड एक प्रोग्राम, ये कंप्लीट नहीं हुआ है, इसका टू पैराग्राफ कंप्लीट हुआ है, इसका और भी पैराग्राफ है, फोर पैराग्राफ है, जो कि हम नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट पार्ट इसका बनाएँगे और आपको री मतलब रीड करेंगे तो आपको समझाएँगे कि इसके और भी क्या-क्या चीज़ें हैं, वर्ड पैड के बारे में और क्या-क्या चीज़ें हैं। तो ये यहीं कंप्लीट हो रही है, ओवर हो रही है ये वीडियो। इतना आप लोग पहले रीड करिए और अंडरस्टैंड करिए।